Hello friends, good morning to all of you. आज है एक मार्च और आज मंथ का पहला दिन है, तो आज एक विशेष मोटिवेशन के साथ अपनी तैयारी बहुत अच्छे से शुरू करें। और आज के सारे टॉप CURRENT AFFAIRS हम लोग देखने वाले हैं, साथ ही साथ जीएस का रिवीजन भी करते हैं। आपको पता ही है हम लोग सौ से डेढ़ सौ डेली स्पेशल फैक्ट्स जीएस के देखते हैं और आज के जीएस और CURRENT AFFAIRS बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं और साथ में हम लोग मैप भी देखेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। वैद्यनाथ प्रसाद महतो का अभी हाल में निधन हो गया, वो किस पार्टी से थे? तो ये जो है वैद्यनाथ प्रसाद महतो, चूँकि जो भी बोले बड़े पॉलिटिकल लीडर, स्पेशली जब सांसद मरते हैं तो उनका ऑबिचुअरी इसे इंग्लिश में कहते हैं, उसे सवाल ज़रूर ही पूछे जाते हैं बेसिकली कि वो किस पार्टी से थे। तो option A JDU, option B BJP, Congress और आप। तो ये जो थे जदयू से सांसद थे, तो आपको ये याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और साथ ही साथ कुछ और लोगों को भी याद कर लिया जाए, जैसे अरुण जेटली का भी निधन हो गया और सुषमा स्वराज जी का निधन हो गया। तो इन सब लोगों से रिलेटेड स्पेशल फैक्ट जरूर एग्जाम में आएंगे। आपको पता ही है अरुण जेटली के नाम पे जो है फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदल के अरुण जेटली स्टेडियम रख दिया गया। साथ ही सुषमा स्वराज के नाम पे विदेश मंत-, विदेश मंत्रालय के एक भवन का नाम सुषमा स्वराज को, उस भवन का नाम क्या है, सुषमा स्वराज के नाम पे रखा गया है जिसका नाम, तो वो है विदेश सेवा संस्थान, तो उसका नाम बदल के रख दिया गया सुषमा स्वराज भवन। अब बात करते हैं अरुण जेटली, सुषमा स्वराज और जॉर्ज फर्नांडिस को इस बार का पद्म विभूषण मिला है। और अगर आपने इस पद्म विभूषण पे वीडियो नहीं देखी है तो इस पे बहुत सारे सवाल आते हैं, आप लिंक में डिस्क्रिप्शन में हमारे लिंक से जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ आप इस वीडियो की PDF जो है हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मलेशिया के नए पीएम कौन बन गए हैं? तो मलेशिया आपको पता ही है भारत का पड़ोसी देश। मलेशिया के नए पीएम का नाम क्या है? तो option A Mahathir Mohamad, Mohammad Yasin, Muhyiddin Yassin, Joko Widodo और सना मारिन। तो इसमें से राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी। तो इनका जो है मोहम्मद यासीन ये मलेशिया के नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं। आपको पता ही है थोड़ा सा यहाँ पॉलिटिकल उथल पुथल हुआ था जिसकी वजह से यहाँ दिक्कतें आई थी। और अब बात करते हैं महातिर मोहम्मद ने इस्तीफा देने के बाद मोहम्मद यासीन ने वहाँ पीएम का, का कार्यभार संभाला है। अब देखते हैं जोको विडोडो, तो ये इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं। साथ ही साथ पृथ्वीराज पूरन सिंह, इसके बारे में भी मैंने बताया था। पृथ्वीराज पूरन सिंह किस देश के, अ, जो है नए हेड ऑफ द स्टेट बनाए गए हैं? तो अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बताओगे। और इसका नाम जरूर याद रखिएगा पृथ्वीराज पूरन सिंह। और ये भारत का बहुत ही छोटा सा आइलैंड कंट्री देश है, ये भी मैं आपको हिंट दे देता हूँ, नहीं तो मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। सन्ना मारिन जो है, सन्ना मारिन ये फिनलैंड की हेड ऑफ द स्टेट बनी है। हेड ऑफ द स्टेट मतलब वहाँ की पीएम या फिर राष्ट्रपति, जो उस कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से प्रमुखता से होता है। तो सना मारिन जो विश्व की सबसे युवा प्रधानमंत्री हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है फिनलैंड की है। और फिनलैंड हैप्पीनेस इंडेक्स में टॉप पे है, ठीक है, फिनलैंड टॉप पे है और एचडीआई इंडेक्स में नॉर्वे टॉप पे है। तो चलिए, भारत के किस जगह पर पेंशन अदालत लगाई जाएगी? Option A Ladakh, Jammu and Kashmir, C New Delhi और डी तेलंगाना। तो ये जम्मू एंड कश्मीर में पेंशन अदालत लगाई जाएगी। एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, भारत में दिल्ली के अलावा कहीं और अगर पेंशन अदालत लगाई जा रही है तो वो जम्मू एंड कश्मीर में, इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको पता ही है जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख रीजन के बारे में। तो जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख रीजन जो है 31 अगस्त 2019 को हमारे भारत के केंद्र शासित प्रदेश के रूप में परिवर्तित हो गए। और इसके साथ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स आपको क्या याद रखना है, तो जम्मू एंड कश्मीर के पहले जो लेफ्टिनेंट गवर्नर बने उनका नाम क्या है? जीसी मुर्मू, गिरीश चंद्र मुर्मू। और आर के माथुर जो है वो लद्दाख रीजन के बने हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर। और सेवेंथ आइस हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ गया किया गया था? तो ये लद्दाख में किया गया है। अभी खेलो इंडिया विंटर ओलंपिक गेम्स का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो लद्दाख में किया जाएगा। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन भुवनेश्वर में और खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन गुवाहाटी में। ये तीनों चीज़ें याद रखिए क्योंकि बहुत ज़्यादा संभावना है कि पूछा ही जाए। अब बात करते हैं छत्तीसवां नेशनल गेम जो कि आपके एग्जाम में पूछा भी गया है, तो इसका आयोजन गोवा में किया जाएगा, ठीक है। और इसका जो गोवा में आयोजन होगा, गोवा के जो CM है उनका नाम क्या है? प्रमोद सावंत, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नई दिल्ली के बारे में बताइए, कई सारी जो वहाँ आयोजन होते रहते हैं। जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख की बात जब बात हुई है तो जम्मू एंड कश्मीर के कुछ नेशनल पार्क्स को देख लेते हैं जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे गए हैं। तो दोस्तों दाचीगम, दाचीगम नेशनल पार्क, ठीक है, Hemis high, Hemis high national park, ठीक है, Kishtwar national park, Kishtwar, Kishtwar national park, उसके बाद सलीम अली नेशनल पार्क। देखिए दोस्तों दो चीज़ में कंफ्यूजन नहीं होना है आपको, सलीम अली नेशनल पार्क एक होता है और एक सलीम अली बर्ड सेंचुरी है। तो जो बर्ड सेंचुरी है वो कहाँ है? तो बर्ड सेंचुरी है गोवा में। तो सलीम अली नेशनल पार्क है जम्मू एंड कश्मीर में। तेलंगाना के बारे में आपको पता ही है, तेलंगाना के CM जो है के चंद्रशेखर राव और वहाँ की जो गवर्नर है उनका नाम क्या है? T Soundararajan, doctor T Soundararajan. और तेलंगाना ने स्टेट ने ही 2020 को ईयर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रूप में मनाने का घोषणा किया है। तेलंगाना की राजधानी क्या है? तो हैदराबाद। और, और आ, आ, मतलब कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों की राजधानी हैदराबाद आगामी 10 साल तक रहेगी, उसके बाद ये अलग हो जाएगा, जिसमें 6 साल तो बीत ही चुके हैं।
तो ये मुख्य फैक्ट है, आपको याद रखना है। सुपोषित या अभि सुपोषित माँ, माँ मतलब मदर, सुपोषित माँ अभियान की शुरुआत किस जगह से की गई है? ऑप्शन ए कोटा, जयपुर, जोधपुर और जैसलमेर। तो ये जो है सुपोषित माँ की अभियान जो है ये ऑप्शन ए कोटा, जयपुर, जोधपुर, तो जैसलमेर में कोटा से की गई है। और ये किस लिए है? तो ये पोषण पूरा करने के लिए अभियान है। तो ये आपको याद रखना है किस जगह से शुरू की गई है, ये जरूरी है। और ये सब राजस्थान के इलाके हैं। तो आइए राजस्थान के कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को देख लेते हैं। राजस्थान से सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछा जाता है कि अरावली पर्वत श्रेणी कहाँ है, तो ये राजस्थान में है। और एक और चीज़ पूछी जाती है कि लूनी नदी कहाँ बहती है, तो ये राजस्थान में बहती है। और लूनी नदी जो है अरब सागर में गिरती है। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आप याद रखोगे। और लूनी नदी फेमस तो है ही सबसे। और एक सवाल पूछा जाता है इंदिरा गांधी कनाल कहाँ स्थित है, तो ये जो है राजस्थान बॉर्डर और पाकिस्तान मतलब के बीच स्थित है। राजस्थान के कुछ नेशनल पार्क को हम लोग देख लेते हैं। ये सबसे पहला जो नेशनल पार्क क्या है, सूची सूची मैंने कई बार बताया है, तो गिरनार। तो ये है सरिस्का नेशनल पार्क, सरिस्का, रणथंभौर, ठीक है, Mukundra hills, desert national park और केवलादेव नेशनल पार्क। तो ये सारे नेशनल पार्क जो हैं वो राजस्थान में उपस्थित हैं। अब बात करते हैं राजस्थान की, जब बात हो गई है तो थोड़ी सी गुजरात की भी बात हो जाए, क्योंकि उसी के बगल का पड़ोसी देश है। तो रन ऑफ कच्छ पूछा जाता कहाँ है, तो वो गुजरात में है। और गुजरात के नेशनल पार्क्स को भी देख लेते हैं। तो सबसे पहला मैंने ट्रिक से इसको याद कराया है, देश के जितने भी 105 नेशनल पार्क है उसको ट्रिक से मैंने याद कराया है और उसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो, जितने भी वीडियो के लिंक है दोस्तों वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो वहाँ से उस वीडियो को आप देख सकते हैं, जो कि आपका नॉलेज इनरिच करेगा, नॉलेज बढ़ाएगा और एग्जाम में आपका रैंक भी बढ़ाएगा। तो गुजरात में जो है black buck national park, Gir national park, marine national park और वंसदा, वंसदा नेशनल पार्क, ये जो है गुजरात में है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सुपोषित महाअभियान की शुरुआत जहाँ से की गई, आपने आंसर देख लिया। हारून ग्लोबल रिच लिस्ट में मुंबई मुकेश अंबानी का क्या स्थान है? ऑप्शन है 7 8 9 10। तो ऑप्शन जो है इसी तरीके से रहेगा और आपको कंफ्यूज करने के लिए रहेगा, इसी हिसाब से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें 9 रैंक है मुकेश अंबानी का, और ये जो है भारत के सबसे अमीर व्यक्ति हैं और वर्ल्ड के 9वें नंबर के अमीर व्यक्ति हैं, और हर घंटे जो है 7 करोड़ रुपए इनकी इनकम है। तो आपको ये ध्यान रखना है। 77 बिलियन डॉलर की इनकी पूरी वर्थ है। तो सोचिए ये घंटे 7 करोड़ कमाते हैं। तो इनकी जो स्टेटस है वो है भारत में सबसे अमीर और हारून ग्लोबल रिच लिस्ट में 9वें नंबर पे हैं। मैंने कल बताया था कि हारून ग्लोबल रिच लिस्ट में, और चूंकि ये इस तरीके से एग्जाम पूछा ही जाता है एकदम मतलब वीवीआई टाइप क्वेश्चन है, तो इसमें टॉप कौन है, तो अमेजन के founder and CEO Jeff Bezos. Jeff Bezos जो हैं वो इस लिस्ट में टॉप पे हैं।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स उत्पादन केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? ऑप्शन ए देहरादून, बेंगलुरु, कुन्नूर और पुरी। तो आपको ये पता ही है कि इसका जो है उत्पादन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है, बेंगलुरु। और इसका उद्घाटन किसने किया? राजनाथ सिंह ने। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। एलसीएच का मैंने फुल फॉर्म भी लिख दिया, लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स, जो एलसीएच तेजस होता है, तेजस जो है हमारा लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर है, उसका उत्पादन कहाँ किया जाएगा? बेंगलुरु में। बेंगलुरु को क्या कहा जाता है? सिलिकॉन वैली। पूछा जाता है क्वेश्चन। कर्नाटका की राजधानी है सिलिकॉन वैली। और कर्नाटका के जो CM है उनका नाम क्या है? बी एस येदियुरप्पा, ठीक है। और वजुभाई वाला वहाँ के गवर्नर हैं। तो ये दोनों फैक्ट ज़रूर याद रखिए। और कर्नाटका जो है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में टॉप पे था, और साथ ही इंडिया इनोवेशन इंडेक्स पे टॉप पे था। साथ ही साथ आपको ये याद रखना, I S F R India state of forest report में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट बढ़ाने वाला स्टेट कौन था? तो वो कर्नाटका ही था। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। अब बात करते हैं देहरादून पे, तो भारत का पहला हेलीकॉप्टर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? तो ये देहरादून किया गया था। साथ ही साथ जो पुरी है यहाँ पे बिम्स्टेक आपदा प्रबंधन सम्मेलन का आयोजन किया गया था। अब देख लेते हैं जब हेलीकॉप्टर की बात हुई है तो भारत के जो एयरपोर्ट हैं उनके बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे गए हैं। ये सारे एयरपोर्ट इंडिया के हैं। एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आइए सबसे पहले एयरपोर्ट को हम लोग देखेंगे। तो एक एक सिरे से हम लोग शुरू करते हैं सबसे ज़्यादा। तो आपको पता है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कहाँ है? तो ये दिल्ली में है। जो सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं उनके बारे में हम लोग देख लेते हैं। छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट तो ये मुंबई में है। सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट या फिर दमदम एयरपोर्ट भी कहते हैं तो ये कलकत्ता में है। अन्ना या मीनाम्बकम इंटरनेशनल एयरपोर्ट तो अन्ना या मीनाम्बकम ये चेन्नई में है। फिर गुरु घासीदास, गुरु रामजी दास कहाँ है? तो गुरु रामजी दास जो है अमृतसर में है। रामजी दास आप याद रख सकते हो, गुरु रामजी दास जो थे वो सिखों के गुरु थे, तो ये अमृतसर में है। फिर बात करते हैं B R Ambedkar international airport, तो ये जो है नागपुर में है, मुंबई नागपुर। और गोपीनाथ बारदोलोई एयरपोर्ट ये कहाँ है? तो ये असम के गुवाहाटी में नया बनाया गया है। बात करते हैं राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो ये है हैदराबाद में, ठीक है। गोपीनाथ बारदोलोई हो गया। उसके बाद लोकनायक जयप्रकाश नारायण पटना में है, गोवा तो गोवा में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपको देखना चाहिए, ये जो है अहमदाबाद आपको जो यहाँ दिख रहा है वही है। आपको मैप पे देखना है, साथ ही साथ मैं जो बोल रहा हूँ उस पर भी फोकस करना है। अहमदाबाद में सरदार वल्लभ भाई पटेल। मैंगलोर एयरपोर्ट आपको पता ही है। तो ये सब इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट हैं। त्रिवेंद्रम एयरपोर्ट, मैंने आपसे कहा था कि भारत एक ऐसा स्टेट है, भारत में केरल एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे चार इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं। तो एक तो है तिरुवनंतपुरम, उसके बाद जो है वहाँ और भी एयरपोर्ट है जैसे अरानमुला इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो ये भी केरल में है, पथानमथिट्टा में, ठीक है। एक जो क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है लखनऊ और वाराणसी के बारे में, तो लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है? तो ये वाराणसी के, वाराणसी में है, वाराणसी इधर हो गया। और लखनऊ में कौन सा एयरपोर्ट है? तो चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट है। तो ये जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट एग्जाम में पूछे ही गए हैं, तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद UNHCR United Nation High Commission, United Nation Human Right Commission से अलग हो गया है, परिषद से अलग हो गया? ऑप्शन है श्रीलंका, म्यांमार, नेपाल और भूटान। तो जो ये देश है वो है श्रीलंका, और श्रीलंका की राजधानी है श्री जयवर्धनपुरम कोट्टे, और गोटाबाया राजपक्षा यहाँ के प्रेसिडेंट हैं और महिंदा राजपक्षा यहाँ के पीएम हैं। और श्रीलंका एक आइलैंड कंट्री है। भारत से श्रीलंका किस के द्वारा अलग होता है, क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये होता है पाक की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी, ठीक है, इसके द्वारा ये अलग होता है। और श्रीलंका की राजधानी आप जान ही गए। म्यांमार की बात करते हैं, म्यांमार की जो हेड ऑफ द स्टेट हैं, दरअसल प्रेसिडेंट कह सकते हैं, वो अभी भारत के दौरे पे आए हुए थे और अमेरिका के प्रेसिडेंट के जाने के बाद और उनके सम्मान में जो है दस समझौतों का साइन, दस समझौतों पे साइन किया गया। म्यांमार की राजधानी क्या है? नैपीडाउ। और नेपाल की राजधानी है काठमांडू। भूटान की राजधानी है थिम्पू और नोबेल ट्रम्प वहाँ की करेंसी है। तो आप ये सब फैक्ट याद रखोगे। स्वामी विवेकानंद कर्मयोगी पुरस्कार 2020 किसे दिया गया? Option A Jadav Payeng, Rajendra Singh, PV Sindhu. तो ये जो है जादव पायेंग को दिया गया है और इन्हें जो है फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया ये भी याद रखिए कौन है? जादव पायेंग। और स्पैरो मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? तो राजेंद्र सिंह को स्पैरो मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। पीवी सिंधु किस लिए फेमस है अभी फ़िलहाल में? पीवी सिंधु तो काफ़ी फेमस है, बट अभी इसलिए फेमस है क्योंकि इन्हें E S P N life E S P N का sports person of the year का अवार्ड दिया गया है। इस E S P N sports person of the year PV Sindhu को दिया गया है। और बी डब्ल्यू एफ जीतने वाली ये भारत की पहली महिला खिलाड़ी हैं। भारत के वेनेजुएला के नए राजदूत कौन बन गए हैं? Option A Abhishek Singh, Javed Ashraf, Gopal Baglay, Taranjit Singh Singhu. तो ये जो है वेनेजुएला के नए राष्ट्र अगले राजदूत भारत की तरफ से बन गए हैं अभिषेक सिंह। जावेद अशरफ फ्रांस के राजदूत बने हैं, कल ही मैंने बताया था। और गोपाल बागले जो हैं ये श्रीलंका के, तरनजीत सिंह सिंधु ये यूएस के। तो ये चारों याद रखिएगा क्योंकि तुरंत में अपॉइंटमेंट हुआ है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई हो जाता है। और इसका मैंने मैप भी दिखाया था। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2020 कब मनाया गया? ऑप्शन ए दो फरवरी, चार फरवरी, तेरह फरवरी, अट्ठाईस फरवरी। तो ये जो है इसका थीम जरूर याद रखिएगा इस बार, ये अट्ठाईस फरवरी को मनाया गया है। और इसका थीम क्या है? वुमेन इन साइंस। तो वीमेन इन साइंस थीम है इसका और अट्ठाईस फरवरी को मनाया गया। तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस या रेडियो डे भी मनाया जाता है। और चार फरवरी को कैंसर डे, इसका थीम है आई कैन और आई विल. और दो फरवरी को वेटलैंड डे। तो इसी के साथ आई होप आपने लास्ट तक वीडियो देखा होगा। Thank you so much for watching, have a good day.